आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक नियोजन से जुड़े एक बड़ी अपडेट। चौरानवे हजार शिक्षक बहाली को लेकर के शिक्षा विभाग इस सप्ताह भी काउंसलिंग का शेड्यूल नहीं जारी करने जा रही है। और साथ ही आपको बता दें यहाँ पर कि शिक्षा विभाग अगले दो से तीन दिनों के अंदर एक और लेटर जारी करेगा। जो लेटर होगा वो अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन करवाने को लेकर के। साथ ही आप सभी अभ्यर्थियों को ये बता दें कि शिक्षा विभाग की लापरवाही की वजह से चौरानवे हजार शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है कि 18 जनवरी 2021 को गर्दनी बाग में आंदोलन करने को लेकर के जो है गर्दनी बाग धरना स्थल पर परमिशन मिल चुका है। आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खबर ये है कि 18 जनवरी से एक बड़ा आंदोलन होगा। आप सभी अभ्यर्थी 18 जनवरी को पटना के गर्दनी बाग जरूर पहुंचे अपने अधिकार के लिए। इस बहाली को जो है पुनः इस प्रोसेस को आगे बढ़वाने के लिए आप सभी अभ्यर्थी जरूर 18 जनवरी को गर्दनी बाग पटना पहुंचे। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव 17 जनवरी 2021 तक जो है छुट्टी पर है। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं Bihar सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा ये जो है लेटर जारी किया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव अवकाश कार्यवश जो है 13 जनवरी 2021 से 15 जनवरी 2021 तक तथा यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 जनवरी 2021 तथा 17 जनवरी 2021 को सार्वजनिक अवकाश का जो है उपयोग के पश्चात वापस लौटेंगे। अर्थात 17 जनवरी तक वे छुट्टी पर रहेंगे और 17 जनवरी के बाद ही वे जो है अब पुनः सचिवालय आएंगे शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव। ऐसे में ये जो है एक और बहाना कहा जा सकता है। फाइनली आज जो है मंत्रिमंडल में जो बैठक हुई थी इसमें भी आज कोई फैसला नहीं लिया गया है कैबिनेट के बैठक में। आज भी फिलहाल शिक्षक बहाली को लेकर के आप सभी को बता दें कि कोई बात नहीं बनी है। तो ये एक बहुत ही बड़ी खबर आप सभी को बता दें, चौरानवे हजार शिक्षक बहाली को लेकर के अब एक अंतिम विकल्प है आंदोलन और 18 जनवरी को आंदोलन होगा। तो आप सभी अभ्यर्थियों से रिक्वेस्ट है कि 18 जनवरी को गर्दन गर्दनी बाग जो है जरूर पहुंचे पटना के गर्दनी बाग। इस अपडेट।